हमारे इस एस्ट्रोलॉजी एंड palmistry चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस जातक के हाथ का एनालिसिस करेंगे और जानेंगे क्या-क्या विशेषता है इनके हाथों में और ऐसे व्यक्ति जीवन में क्या-क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे कि ये 36 ईयर के एज के मेल का हैंड है और इनका ये सवाल है कि इन्होंने बिजनेस करना चाहिए या फिर नौकरी करनी चाहिए। तो उसके लिए हम पूरी हाथ का एनालिसिस करेंगे। सिर्फ एक या दो रेखा जान के हम नहीं कह सकते कि व्यक्ति को किस फील्ड में जाना चाहिए। ओवरऑल हाथ देखना चाहिए और उस हिसाब से ही हम कह सकते हैं कि व्यक्ति जीवन में क्या कर सकता है। तो सबसे पहले देखेंगे कि गुरु पर्वत, इस हाथों में सबसे विशेष बात हमें कुछ नज़र आ रही है। तो ये जो बृहस्पति माउंट है या फिर गुरु पर्वत जिसे कहते हैं, बहुत ही ज़्यादा दबा हुआ गुरु पर्वत है। देखिए, आप सभी जानते हैं कि गुरु पर्वत व्यक्ति को आध्यात्मिक स्पिरिचुअलिटी की ओर ले जाता है, व्यक्ति को कॉन्फिडेंस दिलाता है, मान प्रतिष्ठा सम्मान, ये सारी चीज़ें, समाज में नाम रुतबा, लीडरशिप क्वालिटी, ये सारी चीज़ें हमें गुरु पर्वत दिलाता है। अगर आपका गुरु पर्वत इतना ज़्यादा दबा हुआ हो तो ऐसा व्यक्ति जीवन में अंडर कॉन्फिडेंट हो जाता है। जो भी चीज़ें ऐसा व्यक्ति करने की कोशिश कर रहा है उसमें उसे सफलता नहीं मिलती, अच्छा ज्ञानी ऐसा व्यक्ति नहीं हो पाता, एजुकेशन में ऐसे व्यक्ति को दिक्कतें आती है। तो ये सारी चीज़ें व्यक्ति को गुरु पर्वत से, इतना वीक गुरु पर्वत होने की वजह से हो जाता है। खुद में ही कोई कॉन्फिडेंस नहीं कि मैं कुछ कर सकता हूँ, मैं अपने बलबूते पर खड़ा रह सकता हूँ। ये सारी चीज़ें इनके हाथों में हमें नज़र नहीं दिख रही। इस वजह से ऐसे व्यक्ति ने सबसे पहले अगर कोई काम करना चाहिए तो अपना गुरु बल बढ़ाना चाहिए। देखिए, इस पे ऊपर खड़ी रेखाएं वगैरह होना क्यों, या फिर अचानक धन लाभ की रेखा इस गुरु पर्वत पर हमें नज़र आ रही है, लेकिन वो कुछ काम का काम की नहीं है, क्योंकि आप अंडर कॉन्फिडेंट हो, आपका लक आपके साथ नहीं दे रहा, आप जो भी कार्य करने की कोशिश कर रहे हो उसमें आपको सफलता नहीं मिलेगी आपके गुरु पर्वत की वजह से। उसके साथ ही चंद्र पर्वत, इसके ऊपर रेखाएं बहुत ज़्यादा बन रही है, ये आपको कल्पनाओं का दर्शाता है। अंडर कॉन्फिडेंट और कल्पनाओं के बीच अगर ऐसा व्यक्ति फंस गया तो सिर्फ इसकी जो भी कार्य होते हैं वो वैचारिक लेवल पे ही रहते हैं। मतलब मैं ऐसा करूँगा, कल करूँगा, परसों करूँगा, मुझे ये करना है, वो करना है, सिर्फ यही बात है ऐसा व्यक्ति सोचता रहेगा लेकिन करेगा कुछ नहीं। मैन ऑफ एक्शन ऐसा व्यक्ति नहीं रहता, ज़्यादा उसके करने की कोशिश भी नहीं होती। सोचना, डे ड्रीमर, इस तरह से व्यक्ति की पर्सनैलिटी बन जाती है। तो ऐसे व्यक्ति ने सबसे प्रथम गुरु बल बढ़ाना चाहिए, उसके लिए एस्ट्रोलॉजिकल सॉल्यूशन करना चाहिए। उसके बाद में देखते हैं ये जो है तर्जनी उंगली, तर्जनी उंगली थिकनेस अच्छी है, लंबाई भी अच्छी है। देखिए अनामिका उंगली के छोटी है, ये एक शुभ चिन्ह है। ऐसा व्यक्ति इस वजह से कॉस्मोस से जो गुरु को एनर्जी मिलती है, गुरु ग्रह की वो अच्छी तरह से मिल जाती है। लेकिन देखिए गुरु पर्वत वीक होने की वजह से व्यक्ति को उस तरह से बेनिफिट नहीं मिल पा रहा। उसके बाद में हम देखते हैं कि हाथों का शेप देखिए, शेप हाथों का है, रेक्टेंगुलर शेप का हाथ है। ऐसे व्यक्ति जीवन में लकी बनेंगे अगर इन्होंने मेहनत शुरू कर दी। डे ड्रीमर वगैरह ये सब लोग होते हैं, उनके हाथों का शेप इस तरह से रेक्टेंगुलर शेप का होता है। मेहनत करना ऐसे व्यक्ति ने बहुत ही एसेंशियल है। उसके बाद उनका लक भी उनके साथ देता है। उसके बाद में देखते हैं कि ये जो है मध्यमा उंगली और अनामिका उंगली दोनों का झुकाव एक दूसरे की तरफ है। ये दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति सीक्रेटिव बहुत सारी चीज़ें करने की कोशिश करता है। अपने दोस्त, परिवार, रिश्तेदार इनको भी पता नहीं चलता ऐसा व्यक्ति जीवन में क्या करेगा। उसके साथ ही शनि का ये जो पर्वत है व्यक्ति को काम, व्यक्ति के काम को दर्शाता है, व्यक्ति के लक को दर्शाता है, धन के मामले में हमें ज्ञात, ज्ञान दिलाता है, व्यक्ति ने किस फील्ड में जाना चाहिए ये भी हमें शनि पर्वत से पता चल जाता है। उसके साथ ही शनि की जो उंगली है वो भी सीधी है, थोड़ी बहुत झुकाव अनामिका उंगली की तरफ है। शनि माउंट देखिए ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है और ज़्यादा दबा हुआ नहीं है। गुरु पर्वत की तुलना में हम देखें तो उसके ज़्यादा उभार लिए हो तो ये दर्शाता है कि शनि पर्वत व्यक्ति का अच्छे पोजीशन में है, बहुत ज़्यादा बुरी पोजीशन में नहीं है, दूसरों की तुलना में अच्छा है। उसके बाद में देखते हैं कि ये जो सूर्य माउंट है, सूर्य माउंट अच्छा डेवलप हो रहा है लेकिन वो झुक रहा है। शनि उसका पोजीशन थोड़ी टिल्टेड है शनि पर्वत की तरफ, तो ये दर्शाता है कि जो भी व्यक्ति की मान सम्मान प्रतिष्ठा मिलने की व्यक्ति की चाह होती है, व्यक्ति को जीवन में वो मिल जाता है, लेकिन वैसे उसके साथ ही अनलकी व्यक्ति हो जाता है, उनका मान सम्मान बिगड़ भी जाता है, नाम सोसाइटी में खराब भी होने लगता है। ये सारी चीज़ें शनि पर्वत इस तरह से झुकने की वजह से होता है। एजुकेशन में प्रॉब्लम हो जाती है। अगर आप नौकरी की कोशिश कर रहे हो, नौकरी में व्यक्ति को दिक्कतें आती है। तो इस तरह से इनके हाथों में सूर्य पर्वत हमें पता चल रहा है। सूर्य की उंगली दिख रही है, सूर्य की उंगली के साथ यहाँ पे एक त्रिकोण भी बन रहा है, तो ये दर्शाता है कि व्यक्ति ने गवर्नमेंट जॉब में उन्हें सफलता मिलने के बहुत ही अच्छे चांसेस है। ऐसे व्यक्ति ने अपना गुरु बल अगर स्ट्रॉन्ग कर लिया तो इनको 100% गवर्नमेंट जॉब लग सकती है। उसके बाद में हम देखते हैं कि ये जो छोटी उंगली है, छोटी उंगली अनामिका उंगली के फर्स्ट फ्लोर तक उसकी ऊंचाई नहीं जा रही, उसके साथ ये झुक रही है अनामिका उंगली की तरफ। ऐसे व्यक्ति जीवन में, ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है कि वो किसी को धोखा देगा। परिस्थिति इस प्रकार से ऐसे व्यक्ति के साथ बन जाएगी कि जिस वजह से ऐसे व्यक्ति किसी और को धोखा भी दे सकता है। उसके बाद में हम देखते हैं कि उनका बुध पर्वत बुध पर्वत और छोटी उंगली व्यक्ति के बारे में दर्शाती है कि व्यक्ति किस प्रकार के नेचर का होगा, व्यक्ति की वाणी कैसी होगी, व्यक्ति उसकी बौद्धिक क्षमता कैसी होती होगी, चातुर्य कैसा होगा, इकोनॉमिक मैनेजमेंट व्यक्ति की कैसी होगी। बुध पर्वत अच्छा खासा डेवलप होने के कारण व्यक्ति अच्छा बुद्धिमान होगा। लो सेट छोटी उंगली होने की वजह से व्यक्ति शाइनेस उसका रहेगा। देखिए ये जो उंगलियां हैं एक मिडल फिंगर की तरफ जाने की वजह से ऐसा व्यक्ति इंट्रोवर्ट तो होगा ही, उसके साथ साथ थोड़ा बहुत शाय भी ऐसा व्यक्ति जीवन में रहता है। ज़्यादा दोस्त परिवार या फिर सोशल गैदरिंग में अपने आप को ले जाना ऐसे व्यक्ति को पसंद नहीं आता। बिजनेस में अगर ऐसा व्यक्ति करना चाहे तो थोड़ी बहुत उन्हें दिक्कतें आ सकती हैं, क्योंकि देखिए गुरु पर्वत वीक है, छोटी उंगली छोटी है, तो इस वजह से कभी कभार प्रॉब्लम आ सकती है। शादी के बाद प्रॉब्लम आने के चांसेस इस हाथ में हमें नज़र आ रहे हैं। हीलिंग लाइन नज़र आ रही है, ये दर्शाती है कि ऐसा व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है। ऐसा व्यक्ति सर्विस सेक्टर में भी बिजनेस कर सकता है, वहाँ पे इसको अच्छी सफलता मिलने के चांसेस है। उसके बाद में देखते हैं कि मस्तिष्क रेखा, देखिए मस्तिष्क रेखा सीधी जाती है मंगल पर्वत की तरफ, ये दर्शाते हैं कि व्यक्ति की लॉजिकल थिंकिंग बहुत ही अच्छी है। देखिए लॉजिकल थिंकिंग अच्छी होने के कारण और व्यक्ति ज़्यादा कल्पना शक्ति अपने निर्णय लेते समय नहीं इस्तेमाल करने की वजह से ऐसा व्यक्ति अगर बिजनेस में चला जाए तो उसे बहुत ही अच्छी सफलता मिलेगी, क्योंकि ऐसा व्यक्ति इमोशनल होकर निर्णय ले लेगा, जो भी पॉजिटिव नेगेटिव मेरिट है उसके बारे में ठीक सोच विचार करेगा, डीप थिंकर है ऐसा व्यक्ति, तो इस वजह से ऐसा व्यक्ति अच्छे निर्णय ले सकेगा। कभी-कभी जब भी जिस परिस्थिति में हो, अगर उस परिस्थिति में कोई हार्ड डिसीजन लेना हो तो ऐसा व्यक्ति प्रैक्टिकल होकर निर्णय लेगा और उस वजह से ऐसे व्यक्ति बिजनेस में सफलता पा लेता है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति कल्पना शक्ति उसकी कंट्रोल हो जाएगी इस मस्तिष्क रेखा की वजह से। उसके साथ ही उनका अंगूठा देखिए, स्ट्रेट अंगूठा है, पीछे झुकने वाला अंगूठा नहीं है, तो ऐसा व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है, उसके निर्णय अच्छे होते हैं और ऐसे व्यक्ति एडजस्टिव नेचर का नहीं होता, दूसरों की बातें ज़्यादा सुनता नहीं, अपनी बातें सुनना या फिर अपनी ही बातों को फॉलो करना ऐसे व्यक्ति को पसंद है। उसके बाद में हम देखते हैं कि देखिए इनकी हृदय रेखा, हृदय रेखा से थोड़ी बहुत ब्रांचेस नीचे की तरफ आ रही है, ये दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति को हृदय संबंधी रोगों के प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन, इस तरह से प्रॉब्लम हो सकते हैं। देखिए हृदय रेखा यहाँ पे आके ख़त्म हो रही है, ये दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति के मनी मैनेजमेंट बहुत ही अच्छी है और ऐसा व्यक्ति अपने इमोशनैलिटी को और प्रैक्टिकलिटी को अच्छी तरह से निभा सकता है। प्रैक्टिकल वर्क और इमोशनल टच ये दोनों को बीच अच्छा बैलेंस ऐसा व्यक्ति बना सकता है। उसके बाद में देखते हैं कि अगर धन रेखा और जिसे हम भाग्य रेखा भी कहते हैं, धन रेखा भाग्य रेखा देखिए, धन चंद्र पर्वत से निकल रही है, ये दर्शाती है कि ऐसा व्यक्ति अपने बलबूते पर अच्छा कार्य करेगा, अपने बलबूते पर अपने मेहनत के दम पर अपना करियर सेट करेगा। और ये भी दर्शाता है कि शादी के बाद ऐसे व्यक्ति का भाग्योदय होता है। शादी के बाद ऐसे व्यक्ति की जो भी करियर है जिसकी वजह से ऐसा व्यक्ति पूरी लाइफ सस्टेन करेगा, वो उनका शादी के बाद डेवलप होता है और लेडी लक ऐसे व्यक्ति के हाथों में हमें दिखाई देता है। देखिए, ये है शुक्र पर्वत। शुक्र पर्वत व्यक्ति के बारे में, एनर्जी के बारे में दर्शाता है। व्यक्ति के जो भी नेगेटिव साइड्स है, जैसे कि अगर शुक्र पर्वत ज़्यादा डेवलप हो गया तो व्यक्ति एडिक्शन के पीछे पड़ जाता है। यहाँ पे जाले के निशान ज़्यादा हो गए तो व्यक्ति एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी इसके हो सकते हैं। तो इस वजह से इनका शुक्र पर्वत अच्छा है। ऐसा व्यक्ति दिलदार भी होता है, दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तत्पर रहता है, फिलैंथ्रोपिक एक्टिविटी में एंगेज हो जाता है। तो इनका शुक्र पर्वत स्ट्रांग होने के कारण लग्जरियस लाइफ जीना भी ऐसे व्यक्ति को <coughs> पसंद होता है। लेकिन <coughs> यह सारी चीज़ें सोच विचार में ही ज़्यादा हो जाती है। प्रैक्टिकलिटी में आने के लिए ऐसे व्यक्ति ने ऐसे व्यक्ति ने एस्ट्रोलॉजिकल सॉल्यूशन करना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। धन्यवाद दोस्तों।